हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। <clears throat> आज हम लोग सीरीज को फिर आगे बढ़ाते हैं। फिर पंद्रह सवाल है हमारे पास। पहला सवाल है, चलिए देख लेते हैं। पहला सवाल है, एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाने पर, ठीक है, प्रकाश की किरणें मुड़ जाती है, ठीक है, तो किरण के मुड़ने को क्या कहा जाता है? राइट आंसर आपको यहाँ हो जाएगा अपवर्तन। देखिए, जब प्रकाश जो है कोई एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जाती है तो वो जो किरण जो है वो सीधा ना जाके वो थोड़ा सा अभिलंब की ओर या फिर अभिलंब से दूर मुड़ जाती है। इसको क्या कहा जाता है? अपवर्तन कहा जाता है, प्रकाश का अपवर्तन कहा जाता है, ठीक है। चलिए देखते हैं अगला सवाल। अगला सवाल है, जब एक वर्णीय प्रकाश निर्वात से किसी पदार्थिक माध्यम में जाता है, ठीक है, तो प्रकाश पुंज का कौन सा अभिलाक्षणिक गुण नहीं बदलता है? जब एक माध्यम से दूसरे माध्यम में कोई मोनोक्रोमेटिक लाइट जाती है तो उसका कौन सा ऐसा कैरेक्टरिस्टिक जो क्वालिटी होता है वो नहीं बदलती है? तो वो क्या है कि आवृत्ति नहीं बदलती है, ठीक है, आवृत्ति नहीं बदलती है, वेग बदलती है, तीव्रता बदलती है, तरंगदैर्ध्य भी बदलता है, बस आवृत्ति जो होती है वो नहीं बदलती है। चलिए बढ़ते हैं अगला सवाल पर। अगला सवाल है हमारा कि तालाब की तली कुछ ऊपर उठी प्रतीत होती है, ठीक है। तालाब की तली अगर आप स्वच्छ वाटर में देखेंगे तो जो वाटर जो होता है वो बहुत क्लियर होता है, उसमें देखेंगे तो आपको लगेगा कि तालाब की तली तो बस यही है, सामने है। तो इसका कारण क्या है? तो ये भी जो है वो प्रकाश का अपवर्तन के कारण ही होता है। इसीलिए तो जब हम मछली वगैरह को देखते हैं तो लगता है कि वो बहुत सामने है, पकड़ने जाते हैं तो वो हमें पकड़ में नहीं आती है। हालांकि बहुत मछली बहुत चंचल होती है और वो भाग जाती है, ठीक है। तो दोस्तों मैं आपसे ये भी कहता हूँ कि आप जो है पर डे, आप पर डे इस सीरीज को देखा करें। इससे मैं आपको पढ़ाई का सबसे पहला गुण जो है वो होता है कि कंसिस्टेंसी और रेगुलर पढ़ाई करना। तो आपको कंसिस्टेंसी रखना है, रेगुलर पढ़ाई करना है और साथ ही साथ आपको रिवीजन भी करना है। रिवीजन करने से आपको हर एक चीज़ें याद हो जाएंगी। थोड़े से ही सही, हम लोग दस या पंद्रह क्वेश्चन ही डेली करेंगे gk gs से रिलेटेड, लेकिन आपको थोड़े थोड़े करके मैं आपको इतने सारे क्वेश्चन याद करा दूंगा कि आप भी कहोगे कि वाह क्या याद करा दिया आपने, ठीक है। तो आपसे मेरा आशा है कि आप जो है मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके पर डे आने वाले नोटिफिकेशन सुबह सुबह में आप देख लें। इससे आपको gk gs का थोड़े थोड़े करके बहुत सारे क्वेश्चन याद हो जाएंगे। चलिए बढ़ते हैं, अगला सवाल है, चौथा नंबर का सवाल है कि किस कारण वायु का बुलबुला पानी के अंदर चमकता दिखाई देता है। ठीक है, पानी के अंदर जो है वो वायु का बुलबुला चमकता हुआ प्रतीत होता है और इसका राइट आंसर होता है टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन, यानी पूर्ण आंतरिक परावर्तन। अच्छा दोस्तों, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन के और भी तीन चार उदाहरण हैं जो बहुत ही पॉपुलर है, बहुत ज़्यादा एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं। मैं आपसे चाहूँगा कि कमेंट बॉक्स में उन सारे जो एग्जाम्पल्स हैं उन एग्जाम्पल्स को लिखें। ठीक है, अगला सवाल है कि पूर्ण आंतरिक परावर्तन के लिए क्रांतिक कोण अधिकतम होगा जबकि किरण जाती है कहाँ से, कहाँ से जा सकती है? अधिकतम क्रांतिक कोण अधिकतम होगा जबकि किरण जाती है तो कांच से पानी में, कांच से वायु में, हीरे से वायु में, पानी से वायु में। ठीक है, अच्छा वायु के सापेक्ष अगर हम किसी का निकालते हैं तो क्या होता है, निरपेक्ष अपवर्तनांक होता है ना, तो ये इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, कांच से पानी में। ठीक है, यानी denser medium to rare medium, सघन माध्यम से विरल माध्यम में जाती है। पूर्ण आंतरिक परावर्तन होने के दो कंडीशन होते हैं। पहला तो क्रांतिक कोण का मान अधिक होना चाहिए, क्रांतिक कोण के मान से अधिक होना चाहिए और जो आपतन कोण होगा, और दूसरा किरण है वो सघन माध्यम से विरल माध्यम में जाना चाहिए। ठीक है, अगला सवाल है हमारा कि निम्नलिखित में से किस विधि द्वारा जल की अस्थायी कठोरता, ठीक है, को दूर नहीं किया जा सकता। जल की अस्थायी कठोरता को दूर नहीं करने का यहाँ पे दिया हुआ है ऑप्शन कि धोने के सोडे के साथ कैलकॉन विधि को उबाल, कैलकॉन विधि के द्वारा उबाल कर या फिर आयन विनिमय विधि द्वारा। तो दोस्तों आप लोग जानते हैं कि पानी को अगर हम उबालते हैं, पानी को अगर हम उबालते हैं तो उससे उसकी अस्थायी कठोरता दूर नहीं जाती। हाँ, उसमें कीटाणु वगैरह उसके मर जाते हैं जो भी होते हैं, बट वो रहते पानी में ही हैं और उसकी जो अस्थायी कठोरता होती है वो नहीं दूर होती है। तो इसका राइट आंसर तीन नंबर ऑप्शन हो जाएगा। सातवां नंबर का क्वेश्चन है यहाँ कि निम्नलिखित में से कौन सा विषमांगी मिश्रण है। विषमांगी मिश्रण कहने का मतलब है कि उसके जो पार्टिकल्स हैं वो एक दूसरे से आपस में एकदम नहीं मिलेंगे। ठीक है, तो विषमांगी मिश्रण का उदाहरण यहाँ आप देख सकते हैं, दूध हो जाएगा, दूध हो जाएगा। इसमें आप कोई भी पार्टिकल्स को किसी भी निश्चित मात्रा में मिला दीजिए वो मिल जाता है। ठीक है, लेकिन हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, सिरका इस सब में नहीं मिलता है। इसका राइट आंसर तीन नंबर ऑप्शन। अगला सवाल कि पटाखे का विस्फोट उदाहरण है। पटाखे का जो विस्फोट होता है वो उदाहरण है, किस चीज़ का उदाहरण है? वाष्पन, दहन, वर्षण या अपघटन। इसका राइट आंसर हो जाएगा दहन का। क्या चीज का हो जाता है? दहन का होता है उदाहरण, यानी पटाखे जब विस्फोट होता है तो दहन होता है।
अगला है सबसे अधिक तन्य धातु, इसका राइट आंसर आप लोगों को पता ही होगा, इसका राइट आंसर होता है गोल्ड, ठीक है, यानी सोना। टंगस्टन तो नहीं होता, आयरन सिल्वर नहीं होता, सबसे अधिक तन्य धातु गोल्ड। मूर्खों का सोना कहलाता है, मूर्खों का सोना कहलाता है आयरन सल्फाइड, ठीक है, इसका राइट आंसर हो जाएगा आयरन सल्फाइड। अब है ओरल पोलियो वैक्सीन के द्वारा, और, और ओरल पोलियो जो वैक्सीन था, एक सेकंड, ओरल पोलियो वैक्सीन जो डैश के द्वारा विकसित किया गया था, किनके द्वारा विकसित किया गया था, ये है क्वेश्चन, ठीक है। अच्छा, ओरल पोलियो वैक्सीन ये अलग होता है और पोलियो वैक्सीन अलग होता है। तो ओरल पोलियो वैक्सीन जो है वो अल्बर्ट साबिन के द्वारा विकसित किया गया था, ठीक है। अगला सवाल है कि रक्त समूह यानी ब्लड ग्रुप का खोज किसने किया था? ब्लड ग्रुप का खोज जो है वो लैंडस्टीनर ने किया था, ब्लड ग्रुप का खोज, ठीक है, रक्त समूह का खोज। और देखिए अगला सवाल हमारा वही है कि पोलियो वैक्सीन का खोज किसने किया था? तो पोलियो वैक्सीन का खोज जो है वो जोनास सॉल्क ने किया था, जबकि ओरल पोलियो वैक्सीन का खोज जो है वो और साबिन ने किया था, ठीक है। और अगला सवाल है कि मानव शरीर के किस अंग को शरीर का रासायनिक कारखाना कहा जाता है? शरीर का रासायनिक कारखाना, ठीक है, तो ये कौन सा हो जाता है? यकृत हो जाता है, यकृत। अच्छा दोस्तों, प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और दूसरों तक शेयर करें, इससे ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसको देख पाएंगे। अगला सवाल है कि निम्नलिखित में से कौन जल संक्रामक रोग है? ठीक है, ये तो बहुत ही आसान क्वेश्चन है। जल संक्रमण रोग, इसमें क्षय रोग, रेबीज, गठिया ये सब नहीं होता है, ये सब सभी तो संक्रामक रो-, संक्रमण रोग होता है। लेकिन जो पीलिया होता है वो जल के द्वारा यानी पानी के द्वारा फैलने वाला होता है, पीलिया, जॉन्डिस ना, ठीक है। तो ये था हमारा आखिरी सवाल। आज मैंने आपको पंद्रह सवाल कराए, कैसा लगा आपको ये वीडियो ज़रूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में। चलिए मिलते हैं फिर कल एक और वीडियो के साथ।